नमस्कार SPN 9 News आप देख रहे हैं लोकसब चुनाव 2024 के मद्दे नजर विपक्षी गटबंधन या ही ND Alliance मलगतार तयारियों में जुटी हुई है एक की बाद एक बैठके हो रही है और कहीं नेता एक दूसरे से मुलाकाद देकर रही है अलकि अब तक इंडी Alliance के सेयोजों के पुर्धान मंतरी पत के लिए किसे चुना जाएगा इसका पैसला नहीं लिया जा सका तरस बीच समाजवादी पार्टी ने एक बरिमाग इंडी गटबंधन के सामने रख दी है दरसल सपा के प्रवक्ता और पूर्व मंतरी आईपी सिंग ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट साजा किया है सपा प्रवक्ता के से इंडी गटबंधन के तरफ से चुने जाने वाले प्रधान मंतरी पत को लेकर राजनीती बढ़ गई है दरसल सपा नीता आईपी सिंग ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट कर लिखा देश भर के पटेल समाज और पीडी ने तैक कर लिया है कि पिछले वर्ग के पटेल श्री नितीश कुमार जी को देश का अगला वर्धान मंतरी बनाना है सिंग हासन खाली करो की जनता आती है पतादे की आईपी सिंग ने जो तस्वीर शेयर की है उसमें समाजवादी पार्टी के मुख्या के लिए श्यादव की तस्वीर और जेडियो के प्रमुक नितीश कुमार की तस्वीर है इस तस्वीर में लिखा है कि यूपी और बिहार गया मोधी सरकार दरसल समाजवादी पार्टी ने पीम पत के लिए नितीश कुमार का नाम आगे बढ़ाया है इसके बाद इस पूरे मामले पर सियासा भी तेज हो गई दरसल इंडी गटबंधन की दिल्ली में हुई बैठक के दोरान टीमसी और आमादी पार्टी ने एक सुर में मलिक करजुन खडगे को प्रधान मंतरी और संयोजग बनाये जाने के सिफारिश की थी अलगी खडगे ने इसे खारिच कर दिया और कहा कि पहले चुनाव हो जाए इसके बाद इस पर चर्चा की जाएगी खडगे ने शनिवार को कहा कि इंडी गटबंधन में शामिल खटक दलूं की नीताग गटबंधन में पदूं की आवंटन पर 10-15 दिनों की भीतर ही फैसला लेंगे खडगे की ये टिपपणी तब आई जब ये अटकनी लगाई जा रही थी कि गटबंधन लूट सब चुनाव से पहली एक संयोजग चुन सकता है तलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही नहीं शुर्दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे